प्रदान मंत्री नरेंज मोदी अब से कुछी देर में देश की जनता को हर एक सवाल का जवाब देने के लिए तयार हो जाएंगे सीधे सवाल 2019 से जुड़े हुए और 2014 के बाद से 2018 तक जो कुछ उनकी सरकार ने किया है जुड़े हुए उससे भी सारे बड़े सवाल आप से कुछी देर में जवाब उसका देते हुए प्रदान मंत्री नरेंज मोदी आपके सामने होंगे और ये मेरा जवाब कैसे दिया जाता है किस तरीके से दिया जाता है ये बहुत दिल्चस्प होगा देखना इसलिए बस आपको थोड़ा इंतजार करना है क्योंकि थोड़ी दिर में आपके सामने स्क्रीन पर प्रदान मंत्री नरेंज मोदी का 2019 का First Day First Show होगा देश के सारे बड़े सारर पर मोदी अपनी राए रकने वाले हैं और इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है बहुत important हो जाता हि कि देश के प्रदान मंत्री की राए क्या है उनके खुद की नीतियों पर क्या कोई गलती हुई है या क्या कुछ अचीव किया है तीन राजियों में हार उसके बाद महां गठबंदन महंगाई हो या पेट्रोल और डीजल के दाम इन सब पर बेबाकी से क्या प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी अपनी राय रखते हैं अप सवाल आपके जहिन में भी होगा और इसलिए सीधा सवाल में आपसे कुछी देर में प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी आपकी टेलिजिन स्क्रीन पर होंगे ये सबसे नया इंटर्व्यू प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी का या पिर आप इसे ये कह दीजिए कि 2019 का पहला आपके सामने आपसे थोड़ी देर में और मैं आपको बता दू बहुत सारे रिपोर्टर्स अलगलग राज्यों से हमारे साथ जुड़ गया हैं वो इसलिए क्योंकि आने वाला है प्रदान मंत्री का इंटर्व्यू ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट हो जाता है क्योंक विकास भदोर्या प्रकाश कुमार और ब्रजेश राजपूद अभी स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं मेरे तीनों सयोगी इस वक्स्क्रीन पर और अब है दूबे जी जाने वाने वरिश पत्रकार यहां स्टूडियो में मेरे साथ है सबसे पहले तो विकास मैं आपके हापी नियु यह और नए नही नहीं बाते प्रदानमंत्री नरेन मोधी के इस इंटर्वियो में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहां बिल्कुल रूबिका हमारे सभी दर्शकों को नए साल की शुब कामना है और नए साल में इस नए इंट्रिव्यू परम बाचीत करने के लिए एक दूसरे से जुड़े हुए है जायर सी बात है लंबे समय से प्रधान मंत्री की एक इंट्रिव्यू की मांग हो रही थी प्रेस कांफरेंस की मांग हो रही थी और खास तरफ पे कांग्रिस की तरफ से और प्रधान मंत्री ने नए साल के पहले दिन ये इंट्रिव्यू दे कर कांग्रिस की मांग को जरूर पूरा कर दिया है लेकिन प्रधान मंत्री इस तकरीवन 95 मिनिट के इंट्रिव्यू में क क्या क्या बातें कहेंगे यह जानना बेहद रुचिकर होगा जो सारे फैसले, जो सारे डिसिजन प्रदानमंस्री नरें रमोदी ने लिये हैं, उस पर सवाल भी उठे हैं, और उसका क्रेडिट भी जाता है, तो इन दोनों ही पक्षों पर प्रदानमंस्री नरें रमोदी खुलकर अपनी राय रखने वाले हैं, विकास मैं आपके पास को बहुत लंबे अर्से से फॉलो कर रहे हैं उनकी बॉडी लांगविच से लेकर उनके शब्दों के चैन से लेकर हर चीज को नोट करेंगे बिलकुल उभी का नय साल के आपको भी बहुत-बहुत मुवारक बाद हमाया दर्शकों को भी और ये निश्रीत एक बड़ा धमाका है और किसी माएने में कम नहीं कि साल के पहले दिनी प्रदानमंती मोदी का इतना लंबा इंटेव्यू सामने आ रहा है दिये होंगे उन्होंने क्योंकि अभी हार के तीन विधान सवा चनाव में जिस तरीके बीजेपी की करारी हार हुई और अब जो एकदम सामने ही लोग सवा चनाव खड़ा है तो इस पर क्या उनकी राणनीती होगी इन जो हिंदी वासी इलाकों में जिस तरीके से उनको हार मिली है उसमें उन्होंने क्या सोचा होगा और किस तरीके से राणनीती बनाएंगे कि जिसे हिंदी परेशों में खासकरमाद ये परेश है तीज़ार राइश्था में उनकी जमीन बीजेपी न खोई है उस खोई हुई जमीन को कैसे वापस लिया जाएगा इस सब के प्रकाश क्यों ना एक गैस्वर्ग किया जाए आपको क्या लगता है कौन कौन से वो मुद्धे हो सकते एक इंटिव्यू में जरा राहूल तो होंगे ही राममंदर भी होगा वही चारतारी को सुनवाई होनी है और किन-किन मुद्धों पर आपको लगता है कि कर सरकार है तो जाहिर है कि ना सर्फ विपक्षी की बात होगी बलकि सहयोगी दलों की भी बात होगी खास्त और से बिहार में नितीश कुमार मुख्यमंतरी है और बीजेपी के साथ है आज मैं उनके साथ था भी थोड़ी देर पहले नववर्ष की शुबकामनाय दी जा रह जिसका की जवाब ना सिर्फ बीजेपी विपक्षी बलकि सहयोगी दल क्योंकि अलग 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 देश के हिस्से में सहयोगी दलों ने भी आवाज उठाना शुरू कर दिया है अपनी मांगे रखनी शुरू कर दी है और ज़्यादा देर चुडाओं नहीं है तो जाहिर है खुल करके सामने आए उन्होंने का कि सामप्रदाइक्ता से कभी भी वो नहीं समझोता करेंगे तो जाहिर है कि ऐसे मंत्रियों जो की सामप्रदाइक्ता की बात कर रहे थे आयोध्या मुद्दे पर या फिर तलाक के मुद्दे पर जो सहयोगी दलों की राय है उस पर उनकी चरम पर चीजे थी वो अलग माने थे प्रकाश इस बीच बता दूँ कि आपके एक फैन है जो मुझे लिख रहे हैं कि आपने विकास जी को और बुजेश जी को हैपी न्यू इयर कहा और प्रकाश जी को आपने नववर्ष की शुबकामना नहीं दी तो हैपी न्यू इयर अच्छा मैं आती हूं जरा आपके पास और सारे मुद्दों पर और डीटेल में थोड़ा हम बातचीत करते हैं लेकिन उससे पहले प्रकाश आप कुछ कहना चाहरा है जिया मैं ये कह रहा था कि जो जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी अब उन सवालों का जवाब देंगे जो उन्होंने 2014 में कहा था पूरे कैंपेन में कि हम 60 महीनों की बात करेंगे कि हमने आकिर 60 साल वर्से साथ बहीनों की बातबर प्रकाश के बड़ी खबर आ रही है और बड़ी खबर पता आपको क्या है कल दोपहर का जो लंच है वो प्रधानमंत्री नरेंड रमोदी अब बीजेपी के दफ़तर में लंच प्रोग्राम प्रधानमंत्री नरेंड रमो सारी बड़ी बाते भी आपके स्क्रीन पर होंगी जिसमें प्रधानमंत्री नरेंड रमोदी का सीधा इंटर्वियू और उससे जुड़ी हुई बाते होंगी बस थोड़ा सा इंतजार कीजिए 86 स्थाई कर्मचारी इस बीजेपी के दफ़तर में 1500 कार्यकरताओं के साथ कर्मचारियों के साथ प्रधानमंत्री नरेंड रमोदी दोपहर का लंच कल करने वाले हैं दो तारी का यानि अपने साल की शुरुआत पहले वो इंटर्वियू से करते हैं और उसके बाद आप दे जे हैं बिलकुल रुबिका ये इस वक्त मैं बीजेपी दफ़तर के पिछले इससे में खड़ा हुआ हूँ और यहीं पर कल दोपहर में प्रधानमंत्री नरेंडर मोदी तकरीवन देड़ वजे के आसपास आएंगे इस बीजेपी दफ़तर में तकरीवन देड़ सो कर्मच कर्मचारी इस थाई है और बाकी दोपहर करेंगे उनके साथ बात्चीत करेंगे मुलाकात करेंगे और ये प्रधानमंत्री मुदी का बीजेपी कारेलाय में करमचारियों से मिलने का यह सिलसला है यह पिछले चार-पांच सालों में लगातार चल रहा है जब भी यहां पर किसी बड़ी बैठक के दौरान परल्लेमेंटरी बोर्ड की बैठा गया चुनाव समीती की बैठक के दौरान आते हैं तो वे कर सपून हो जाती है चुनावी साल है प्रधान मंस्ति इस दौरान इन करमचारियों से बाचीत करके उनकी योजनाव के असर करमचारियों पर किस तरह से पढ़ते हैं उसके बारे में जानना पसंद करेंगे और प्रधान मंती बहुत रादा इंपूट लेने वाले प्रधानमंतियें वे हर वर्ग से हर तपके से इंपूट लेते रहते हैं और जाहे तोर पे जब वीजेपी के इन तमाम कर्मचानु साथ बैठेंगे तो उनसे भी इंपूट लेंगे ठीक है मेरे साथ यहां स्टूडियो में वरश पत्रकार अभय दूबे जी पी अभय दूबे जी आपने ये कुछी देर में सामने होगा 95 मिनिट का इंटर्वियू इसका मतलब ये है कि फटा फट से किसी मुद्दे को छुआ और आगे निकल गे वाली बात नहीं है हर एक प्रधानमंत्री नरेंर मोदी के उस इंटर्वियू की पहली तस्वीर आपके सामने है एना एडिटर स्मिता प्रकाष सवाल करते हुए और जवाब देने की मुद्रा में प्रधानमंत्री नरेंर मोदी तो देश के प्रधानमंत्री का पहला इंटर्वियू 2019 का 95 मिनिट का इंटर्वियू आपसे कुछी देर में आपके सामने होगा बट नाइन्टी सिक्स मिनिट्स अभाई जी वट डिस इट शो देखे यह बहुत बहुत उप्रूर है एक जनवरी एक जनवरी दो हजार चौदे को प्रधान मंतरी जिस मानसिक स्थिती में थे उसके ठीक पांस साल बाद मीडिया में लगवग इस बात पर मतैक है सब लोग इस बात पर एकमत है कि शायद उतने आश्वस्त और उतने सहज नहीं है जितने पांस साल पहले आज के दिन थे तो उनकी बेचैनियों की वज़़ा क्या है और आखिरकार को किस चीज़ की तलाश कर रहे हैं मुझे लगता है जिसको आप मास्टर स्ट्रोक कहती है अबने प्रोग्राम में मैं उसको हिंदी में रामबान कहता हूँ तो प्रधान मंत्री को भारती इंता पार्टी को उनकी सरकार को एक ऐसे रामबान की तलाश है जिसको एक बार चलाएं और सारी समस्याओं का हल हो जाए सारे विरोधी एक ही बार में उसी तरह बचाओ की मुद्रा में पहुंच जाएं इस तरह पांस साल पहले आज की दिन बचाओ की मुद्रा में थे जीए पांस साल पहले जिदने विपक्शी था, बिक्रे हुए था, सारे भाजपा विरोधी वोट बिक्रे हुए थे, आज सारे विपक्शी एकजुट होने की तैयारी कर रहे हैं, कहेंकि एकजुट हो गया हैं, प्रिक्रिया में तो ये सब चीज़ें पुर्धान मंत्री के लिए बहुत चिंता की सभाव में आज के दिन वो बिलकुल एक नई चीज थे तमाम अद्दाताओं के लिए आप ये बोर रहे हैं कि शक्स वही है कुरसी वही है हालात बदल गया है वक्त बदल गया है साल बदल गया है और अब व असानी के लिए अलग-अलग हमारे रिपोर्टर किस मुद्दे पर बात करने वाले हैं जैसे आशीश कुमार सिंग क्या कॉंग्रेस इस 95 मिनिट के इंटर्वी और इसमें चुपी हुई बातों के लिए तयार है इसका जवाब देंगे पंकज क्या मंदर बनेगा ये सवाल प्रदान मंत्री नरेन मोदी से पूछा जाएगा इसके जवाब के लिए क्या मोदी तयार है और किस तरीके के जवाब ये बताने के लिए हमारे साथ पंकज भी है आशीश कुमार भी अब जुड़ गया है चलिए सबसे पहले आशीश का अब मैं रुक करती हो आशीश बता प्रदान मंत्री चुप इसलिए है इसलिए कुछ नहीं बोल रहे है क्योंकि उनके पास तरक नहीं है अपने आपको डिफेंड करने के लिए इस वज़े से बहुत कीनली कॉंग्रेस इस प्रेस कॉंफेंस को देखेगी साथ में मैं आपको बड़ी बात बता दूँ कि प्रदान मंत्री का ये इंटर्व्यू जैसे ही खतम होगा कॉंग्रेस पार्टी उस पे बाकाइदा आपचारिक तोर पर रियाक्ट करेगी कई एह जिनको ले करके बहुत कीनली वाच किया जा रहा है कॉंग्रेस पार्टी में जहां पर कॉंग्रेस मुख्याले में मैं हूँ और जैसा मैंने आपको कहा कि इस इंटर्व्यू के खतम होने के बाद आपचारिक तोर पर कॉंग्रेस पार्टी अपनी प्रतिक्रिया भी देगी पंकज जस्ट 20 सेकंड्स आब जी अपनी बात करें और फिर मैं आपके पास आती है प्रतान मंत्री शिकायत रही है को प्रेस कॉंफरेंस नहीं करते हैं मैं इसको भी प्रेस कॉंफरेंस का रिप्लेसमेंट नहीं मानता हूँ यह ओपने प्रेस कॉंफरेंस नहीं है यहां पत्रकार बैठे हुए हैं और वो अपने मन से बिना किसी योजना के बिना किसी पूर्व निधारत योजना के सवाल पूछ रहे हैं इस तरह के इंटर्वियू पिछले फिछले एलेक्शन से पहले भी पजानमंतयी ने एक चैनल को दिया ता तो इस इंटर्वियू के उपर एक और यह स्वाल पहले से तैय उसके बाद ज्याब दिये गए इसतरह के जो close interview होते हैं जिसमें केवरल एक पत्रकार होता है पहले स सब्सक्राइब करेंग और इस तरह का इंटर्व्यू इन दोनों में हमेशा ही एक फर्क होता है इस तरह के इंटर्व्यू एक पार्टी की रणनीटी के अंग होते हैं मेरा अंदाज है अंदाज है लेकिन आप ये इंटर्व्यू देखिए ये तस्वीर आपके सामने अपसे कुछी देर में ये 95 मिनिट का इंटर्व्यू आप ABP नूस पर देख सकेंगे थोड़ी देर में और देखिए आपको क्या लगता है प्रदान मंत्री नरेन मोधी के अंदाज में होंगे हैश्टाग मोधी और ABP पर आप टाग कीजिए और उसके बाद बताईए आपकी राये रखिए मैं कोशिश करूंगी कि प्रोग्राम में आपकी उस राये को भी मैं रख सकू लेकिन पंकच मंदर का मुद्धा जवाब देंगे या असहज हो जाएंगे रूप का सबसे बड़ा यही मुद्धा है जिसको कई लोग मानते हैं और संग और संग से जुड़े हुए संगठन बीजेपी के सहयोगी संगठन को भी लगता है कि राम मंदिर का मुद्धा गेम चेंजर हो सकता है क्योंकि किसानों के लिए कारुबारियों के लिए नौज पर आएगी सरकार ये पीए मोदी ने कहा पहला बड़ा धमा का इंटर्व्यू का आप समझ लीजिए हम सुप्रीम कोड के फैसले का इंतिजार करेंगे राम मंदिर पर अध्यादेश सरकार नहीं लाने वाली है क्योंकि बार बार बीजेपी से यही सवाल पूछा जा रहा और आप जानते हैं कि उसका जवाब क्या आता था कोड के फैसले का हम इंतिजार करेंगे क्या आप अध्यादेश लाएंगे तो फिर जवाब आता था कि हम सम्विधानिक दाइरे में रहते हुए राम मंदिर पर कोई अगला कदम उठाएंगे लेकिन आप पूरी तरीके से क्लियर हो चुका है राम मंदर पर अध्यादेश सरकार नहीं लाएंगे और ये किसी और की तरफ से नहीं खुद प्रदान मंदरी नरेंज्र मुदी की तरफ से इंटिव्यू में कहा गया है आबादी इसके माने क्या है प्रदान मंतरी अपनी सरकार की उप्लम्धियों पर चुनाव रड़ना चाहते हैं। प्रकास जावडे कर समेथ कई मंत्री बार बार पिछले दो महीने से अखवारों में इंट्रिवू दे रहे हैं कि हमने जो योजनाएं हैं योजनाएं लावु की हैं उन योजनाओं को जो लावारती हैं वो हमारा नया जनाधार है वो बीजेपी के नए वोटर हैं और इतने करोर नए वोटर हैं कॉंग्रेस के वकीलों ने कानूनी प्रक्रिया में बाधा डाली ये बात कहीं इंटर्व्यू में प्रधान मंशी नरें जो बचाओ का जबाब है ये बचाओ का जबाब इसलिए है क्योंकि वो चाते हैं कि उनकी पार्टी की उपर इर्जाम ना लगे पंकज में चाती हूँ आप इन दोनों बातों का अभी विशलेशन करें खबर हमारे पार से विशलेशन आप कीजिए क्या मतलब है इस तके औरिनेंस नहीं लाएंगे और सत्तर साल से जो सत्ता में रहा है उसकी वज़़ा से लड़का है देखे रूबिका पाकिस्तान एक लड़ाई से नहीं सुधर ने वाला है इसके लिए बार बार हमें तयारी करनी होगी ये फिर बड़ी बात अपने पड़ोसी मुल्क को लेकर प्रदान मंत्री नरेंज मोदी ने इसके माने अब जी प्रदान मंत्री ने जो कहा है मैं उसकी तारीफ करूँगा मैं ये कहूंगा कि वो एक तरह से संदेश दे रहे हैं कि ये लोग जो समझ रहे हैं कि पाकिस्तान से छोड़ी मोड़ी जड़प करके या भारत पाकिस्तान तनाव के सहारे हम लोग चुनाव लड़ेंगे वो साफ साफ कह रहे हैं कि एक लड़ाई का मसला नहीं है ये कोई भारत-पाकिस्तान के संबन्द जो हैं कोई चुनावी मुद्दा होना नहीं जा रहे है मेरी समझ में इसका मतलब ये है आशीश क्या मतलब है इसका प्रधान मंत्री ने ये कहा है अपने इंटर्व्यू में कि राम मंदिर पे केन सरकार अध्यादेश नहीं लाएगी और सत्तर साल से जो लोग सत्ता में थे उन्होंने समुद्दे को लट गए दो हजार उन्डीस का पहला इंटर्व्यू है मैं मुबारक बात दे रहा हूं प्रधान मंत्री जी को कि उन्होंने एनाई को इंटर्व्यू दिया और आप पर बड़ा आरोप लगा है आप जाहिर है कि आप ला नहीं सकते हैं तो एक आप लोग भी तो कहते हैं कि सुप्रेम कोट के फैसले का इंतिजार करें वही तो प्रधान मंत्री ने कहा है स्वाबाविक है ये डबल गेम है ये एक एड्मॉसफियर बिल्ट कर रहा है इस देश में कि हम क्यों नहीं ला सकते हैं आप इसको डबल गेम कह रहे हैं इन्होंने क्या किया इनका एजेंड़ा ये था पांच साल से कुछ भी नहीं कर रहे थे अभी इनको याद आ है राम लाल जी का और राम मंदिर की बात राम जी को भी नहीं बखते हैं ये लोग क्या कहें इनका अशीष 18 सेकंड पेले एक औ मोदी होगा तो उन्होंने कहा नहीं है जनता वर्सिस गठ बंदन होगा मोदी तो सिर्फ मैनिफेस्टेशन है लोगों की महबत का और उनके उनके ब्लैसिंग्स का आशिरवात का प्रधान मंस्री ने कहा है कि 2019 का जब उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा 2019 का चुनाओ जनता वर्सेज महागडवंदन होगा नहीं ऐसा कुछ नहीं है ये होगा मोदीजी वर्सेज देश अब उसको वो अगर हेडलाइन हमारा जो स्लोगन है वो उनको पसंद नहीं आया तो उसको ट्विस्ट करने का कोशिश है उनके कहने का ताथ पर ये है कि देश उनके साथ है आप कह रहे हैं कि देश बना नरिन मोदी बिलकुल देश वासी ये चाहते हैं कि ये बार इस बार मोदी वर्सेज दरेस्ट ये सचाई है और वो मोदी जी भी जानते हैं और इसलिए वो रियेंफसाइज कर रहे हैं कि भाई ये मेरे खिलाफ नहीं है ये जनता जनार्दन तैर कर चुके हैं ये युद महा युद किसके साथ हैं मोदी जी वर्सेज रेस्ट ये सचाई है रुबिक आप देख रही है कि पलट वार किया जा रहा है कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से हमारे पास initial reaction है कॉंग्रेस पार्टी के अधिकरेत प्रवक्ता की तरफ से और उनका ये कहना है कि अगला जो चुनाओ होगा वो to the contrary मोदी बनाम जनता होगा यानि कॉंग्रेस पार्टी का एक लेम है कि जनता का समर्थन कॉंग्रेस पार्टी के साथ रहने वाला है टॉम साब एक सवाल और आपसे दोबारा मैं पूछना चाओंगा आपसे पहले भी पूछा जो प्रधान मंत्री ने कहा कि हम इस पर ordinance नहीं लाएंगे राम मंदिर पर लेकिन 70 साल आप लोग सत्ता में रहे आपने इस मुद्दे को लटकाई ये संगीन आरोप है ये लोग देख रहे हैं देखे हमारा एजेंडा जो था हम राम जी का अधर करते हैं हम विश्वास करते हैं राम जी पर लेकिन हमने ये नहीं वादा किया था कि फलाना डेट को पांच साल के अंदर ये करेंगे अगर उनका एलाइस का ये सोच है कि ये जुमला था तो आप सोचिए सचाई क्या है रुबिका ये रिटैलियेशन है कॉंग्रेस पार्टी का कॉंग्रेस पार्टी अब प्रदान मंत्री को बीजेपी को ये याद दिला रही है अगर आपको ये बात जरूर आशीश बोलनी चाहिए कि जब आरोप लगा रहे हैं और जब कटगरे में खड़ा करी रहे हैं बीजेपी को और प्रदान मंत्री नरेंर मोदी को तो उसमें शिफसेना के कंदे की उनको कोई जरूरत नहीं है ट्रिपल तलाग पर क्या कहते है रफाल पर क्या कहते हैं मोदी के बोलने का इंतजार इस वक्त पूरा देश कर रहा है जो बड़ी बाते हैं अब मैं स्क्रीन पर भी आप देख रहे हैं और फटा फट से दोबारा बता देना चाहती हूं पहले मैं पांच में से शुरू करत जब तक कानूनी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती तब तक इसके उपर विचार नहीं किया जा सकता है यासी पूरा मसला नहीं निकल जाता उसके बाद ही तो हम अध्यादेश पर विचार कर सकते हैं एक छोड़े से ब्रेक के लिए मैं रुक रही हूँ उसके बाद आपके सामने प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी का साल का ये सबसे पहला और बड़ा इंटरव्यू बड़ा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि लगबग 95 मिनिट तक प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी ने हर एक मुद्दे पर अपनी बात रखी है आज बड़ी खबर 2019 के इस पहले प्रोग्राम के क्या है कि प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी ने अपने साल का पहला इंटरव्यू दे दिया है प्रदान मंत्री ने बड़ी बड़ी बाते कही हैं लेकिन जो सबसे बड़ा मुद्दा जिस पर बीजेपी का कारे करता हो या बीजेपी का वोटर हो या फिर विपक्षी पाटिया जानना चाहती थी कि मोदी क्या राय रखते हैं और लीजे राम मंदर पर मोदी का बड़ा बयान जिसमें प्रदान मंत्री ये कह रहे हैं कि कानूनी प्रक्रिया के बाद ही अध्या देश पर विचार किया जाएगा मोटा मोटी इस बात को समझने की कोशिश कीजिए तो प्रदान मंत्री जो कह रहे हैं और सारे प्रोसीजर्स चाहे वो कानूनी हो चाहे वो पालिमेंटरी हो अगर आप लाइन में लगा दे तो फिर तो 2019 के चुनावों के बाद ही या पिर अगली सरकार में ही इस पर फैसमा कहा गया था कि इसमें वो बहुत तेज आगे नहीं जाएंगी कानूनी प्रक्रिया के बाद ही सब कुछ होगा अब जब प्रदान मंत्री बिल्कुल खुलकर सामने आ गये हैं तो यह इसपष्ट है कि वो ऐसा कोई संदेश नहीं देना चाहेते हैं कि वो अपने ही अनुशा प्रदान मंत्री नरेन मोदी ने क्योंकि वो जो है राम मंदर के मुद्दे पर नहीं इन फाक्ट जो काम उन्होंने किया है उस मुद्दे पर जनता के बीच में जाना चाहते हूं लेकिन रूबिगा जी जी सहमत होते हूँ यह तो प्रदान मंत्री ने कही दिया है कि हम दरसल यह कहके काम अद्यादेश नहीं लाएंगे कि हम ने जो पांस साल काम किया है उसकी डिलीवरी जो उसके लावारती है उनको अपना हम लिया वोटर मान रहे हैं हम चाहते हैं कि वो हमें वोट करें लेकिन साथ मैं राजकिशोर जी इस बास से मैं सहमत हूँ इसका मतलब यह नहीं है कि हिंदू मुसल्मान नहीं होगा र पूरा अंतरवरोद वो राज़ीत में पैदा करते रहेंगे देखिये रूबिका प्रधान मंती नरेंद मोधी जब आये यहां पर तो उन्होंने कहा कि जब चुनाओ 2014 में जीते थे तो आपको याद होगा लालकर साड़वारी ने कहा था कि यह नकारात्मक जनादेस था त तो निश्चित तोर पर जिस बात को और हुने कहा तब वो बात यहां पर जुटलाती हुए प्रतीत होगी लेकिन राम मंदिर का मुद्दा जिस तरीके से आपको याद होगा अमिश्चा जी मैं इसको तोड़ के आप दर्शकों के सामने रखना चाहती हूँ और आसान आप दोनों पत्रकार हैं तो आप दोनों ही खेमों में क्या बात चल रही होगी इसको पहले से इसका अनुमान लगा सकते हैं और इसलिए मैं आप दोनों के सामने इस सवाल पूछती हूँ विपक्षी इस स्टेट्मेंट को कैसे ले सकते हैं मतलब ओर्डिनेंस नहीं लाना आप कह रहे हैं कि वो यह प्रूब करना चाह रहे थे या वो यह बताना चाह रहे थे कि देखिए यह मेरे जो बाकी संगतन है मैं उनके दबाव में नहीं आया हूँ मैं कानूनी प्रक्रिया के थ्रू जाना चाहता हूँ और दूसरी तरफ से एक वो जो खैमा है विपक्ष का व बहुत बड़ा हमला、 प्रधानमंत्री नरेंर मोदी बड़ा हमला करते हैं गांधी परिवार पर और कहते हैं के जिनोंने देश को लूटा, वो बेल पर बाहर है, जिसने देश पर राज किया, वो जमानद पर बाहर है। पहला रियक्शन लेता हूँ आर्पियन सिंग हमारे साथ है आर्पियन साब प्रधान मंत्री का ठेक आया है उनके इंट्रिव्यू का कि गांधी परिवार सीधा हमला करते हूँ उन्होंने कहा है कि बेल पर बाहर हैं आपके लीडर्स देखे चौकिदार क्या है पूरा देश नारा देरा जो आपके दर्शक देख भी रहे हैं चौकिदार जितना भी शोर मचा ले जिस चौकिदार ने चोरी की है वो जितना हला करके और जिसकी लोगों की दृष्टी दूसरे तरफ जाना जाए तीस हजार करोड जिसने रफैल दील में चौकिदारी करते हुए उसके नीचे पैसे निकाले गए हो देश के नौजवानों के देश के किसानों के वो चौकिदारी का जांच कॉंग्रिस पार्टी अवश्य करेगी और किसने पैसे खाया है ये भी देश जान जाएगा यह बी सवाल होगा लेकिन ये भी तो कि आपके लीडर्स तो बेल पर हैं प्रधान मंत्री वहीं कि आप जानते ना अगर पात साल में यह तो कहते थे ना कि मैं सब को जेल भीजवा दूंगा क्या हुआ कौन से ब्रश्टाचार में बंद है नैशनल हेल अगबार जो है साफ तोर पे यह जब आंदोलन चल रहा था स हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने इस अगबार को लगाए था और उसी को आप देजद्रोवी बताते हैं दुख की बात है कि प्रधान मंत्री जितना हला कर ले जितने भाशन दे दे और अच्छा है कि 5 साल में कम से कम कोई इंट्विव दिया पर उसमें भी किसी से सवाल नही पर क्यूं नहीं लेते हैं राहूल गांडी जी तो रोजाना मिनिंग इतने करते हैं सवाल क्यों नहीं है प्रेस कांफरेंस करके मैं भी आपको बोल दूँ यह सवाल पूछिए और मैं जवाब दूगा जिस तरह क्या रोप प्रधान मंत्री नशीर स्थर पे लगाएं उससे कॉंग्रेस पार्टी चिंतित तो नहीं पॉप्लेक्स तो नहीं आप देश एकी सवाल पूछ रहा है नारा अगर 2018 का कोई रहा है चौकीदार क्या था आपके दर्शक बहुत अच्छी तरह जान रहे हैं तो आर्पियन सिंग से आप वादा कर लीजिए कि प्रधान मंत्री नरेन मोधी इंटर्व्यू नहीं देते हैं तो आशीश कुमार सिंग को राहुल गांदी इंटर्व्यू दे दे इस साल में सारी बाते उसी वक खतम हो जाएगी ये बात अपनी रखिएगा और दूसरा ए एक और बड़ा बयान प्रधान मंत्री का आगया आशीश एक और बड़ा बयान और उस पर आर्पियन से आप रियाक्शन ले लीजिए ये का है प्रधान मंत्री मोधी ने कि नोटबंदी के लिए पूरे देश को पहले से आगा किया जा चुका था हमें पता था कि इस तरीक के के लिए देश को तयार कर दिया था काले धन पर एक साल पहले ही अलर्ड कर दिया गया था आर्पियन सिंग से इस पर रियाक्शन लेंगे आशीष आशीष देखे डी मॉनिटाइजेशन पर आप लोगों ने बहुत घेरा सरकार को प्रधान मंतरी को प्रधान मंतरी सपश्च तोर पर कह रहे हैं कि डी मॉनिटाइजेशन के फैसले से पहले देश को प्रिपेर कर दिया गया था ये देश के लिए कोई जटका नहीं था बार-बार प्रधान मंतरी की तरफ से भी RPG ये कहा गया था कि अगर इस तरह का कोई कारोबार कर रहा है या गलत तरीके से आप पैसे इकठा कर रहे है तो इसको डिस्क्लोस कर दीजे और इसके बार डी मॉनिटाइजेशन किया गया देश तयार था आप उन पर गलत आरोप नहीं लगा सकते नोड बंदी के साथ क्या फाइदा देश को हुआ है जिन उन गरीब लोगों से पूछे जिनोंने लाइन में अपनी जान दे दी और प्रधान मंतरी ने उन पर शोक तक नहीं और जो काले धहन पर रोख लगए वह काला धन रुग गजया है क्या आप जड़ा आम जनता से आप तो बड़े पत्रकार हैं काला धन रुग गया नकष्टलवाद खतम हो गया आतंगवाद खतम हो गया किसानों've ka क्या हाल हुआ आम आदमी का क्या हाल ह我 है चोटे दुकानदार छोटे व्यपारी समाथ हो गए और आप कहते हैं कि देश में सब कुछ ठीक है मैं तो समझ नहीं सकता कि अगर आप ABP चैनल ये अगर कह रहा है कि प्रधान मंत्री का ये कहना है कि दीमानिटाइजेशन पर जन्ता को पहले से प्रिपेर कर दिया था अरे किसको प्रिपेर कर दिया था उनके कैबनेट तक को नそうですね कैबनेट को बं करके रखना पड़ा और तब देश का कैबनेट बं किया जाता है और बड़ी खबरे आ रही है इसलिए मैं दुबारा दर्शकों को बता देना चाहती हूँ कि साल के सबसे बड़े इंटर्वियू में प्रधान मंत्री नरेन रुमोदी ने कौन सी बड़ी बाते कही है हालखी में पार्टी के भीतर और संग परिवार के संगठन के अंदर मंदर के जल्द निर्मान की प्रक्रिया को लेकर आवाजे उठी है ये प्रधान मंत्री नरेन रुमोदी ने कहा है और उसके बार जब उनसे कहा गया तो फिर अध्यादेश को लेकर आपका क्या विचार है उन्होंने का जब तक कानूनी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती तब तक अध्यादेश पर कैसे विचार किया जा सकता है राम मंदर को लेकर जब तक कानूनी प्रक्रिया चल रही है तब तक अध्यादेश लाने पर विचार नहीं हो सकता है आप समझ जाईए अगर इसको मैं बहुत बेसिक रूप में आपको समझाने की कोशिश करूँ और मेरे दो वरिश सयोगी यहाँ पत्रकार यहाँ पर बैटे हुए है वो ये बात आराम से आपको समझा देंगे कि इसके माने सीधे सीधे ये आचा कानूनी प्रक्रिया इसलिए धीमी है क्योंकि वहां कॉंग्रिस के वकील है जो सुप्रीम कोड की सुनवाई में रुकावड पैदा कर रहे है आप समझ रहे हैं किसका जिक्र यहाँ पर हो रहा है हमने पार्टी के घोशना पत्र में कह रखा है कि राम मंदर का फैसला संवधान के दाइरे में ही होगा राम मंदर बीजेपी के लिए भावनात्मक मुद्दा है एक emotional issue है ये सारी बाते कही प्रधानमंत्री नरीन मुद्दे जैसी कि बीजेपी ने अपने घोशना पत्रों में कहा कि आयोध्या में बीजेपी भव्यराम मंदर के पक्ष में है प्रयागराज चलते हैं वहाँ पर संतों का जमावड़ा है मेरे सयोगी रणवीर के साथ जरा संत इस पर क्या सोचते हैं अध्यादेश अब नहीं आएगा रणवीर बताईए जी रुबिका आपको बताऊं कि मैं प्रयागराज में मौद्जूद हूँ कुम्भ को लेकर लगातार यहां संतों का आना जाना लगा हुआ है चाहे नरेंद्रा गिरी जी महराज हो अवधेशानन जी महराज हो या रविंद्र पूरी जी महराज कई लोगों से मेरी बाते हुई है सबका यह कहना है कि सारा संत समाच चाहता है कि राम मंदिर का निर्माट जल्द से जल्द हो और सब संत ये कहते हैं कि जब कसाप को लेकर रात को सुप्रीम कोट खुल सकती है तो राम मंदिर पर जल्द से जल्द सुनवाई नहीं हो सकती है क्या तो ऐसे में लगातार संतों की मांग है उनका कहना ये है कि लोकसभाचुनाव नजदीक है मैं अगर अगर ये पूछू कि आपने किसी संत को इस मसले पर dalla ये लगाया है क्या उनका reaction था उनका पहला reaction किया था क्यूकि वो ये कह रहे थे कि जब कोट खुल सकता है सुप्रीम कोट रात को खुल सकता है किसी आतंक्वाधी के लिए खुल सकता है और फिर प्रदानमंची नरेन मोधी पर भी आरोप लग रहे थे, आरोप लगाए संत द्वारा जा रहे थे कि भी आपने तो वादा किया था आप नहीं तो फिर कौन मनाएगा ऐसे में अध्यादेश नहीं आएगा को संत समाज कैसे ले रहा है जी देखिए फिलहाल तुरंत अभी प्रतिक्रिया आई है ऐसे में किसी बड़े संत से भी फिलहाल संपर्क नहीं हो पाया है लेकिन इस मामले में अभी हमने कई लोगों से जब इससे पहले बात की और संतों से पूझा कि आप लोग की प्रतिक्रिया क्या है अगर सरकार अध्यादेश नहीं लाती है या कोई कानून लेकर नहीं आती है तो सबका ये कहना है कि आखिर जब केंद्र में बीजेपी के पास बहुमत है यूपी में बीजेपी के पास बहुमत है तो आखिर सरकार को दिक्कत कहा है रन्वी कोशिश कीजी जल से जल्द संसमाज का रियाक्शन ABP News के दर्शकों को मिले एक छोड़े से ब्रेक लिए हम रुक रहे हैं लेकिन देखे बहुत आक्शन पाक्ड ये इंटर्वियू है सारी बड़ी बातों पर प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी की राय उनकी बाते और फिर आप जानते हैं कि मुद्दे शुरू हो जाएंगे लोग सबाद चुनावों की 2019 के प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी एवी पी निउस पर सारे सवालों का जवाब देते हुए आपको नजर आएंगे बस 95 मिनिट और उसमें आप समझ लीजे देश में अगले चुलावों का हर वो मुद्दा जिस पर विपक्ष अपनी राय रखेगा और प्रदान मंत्री अपनी बात कह चुके होंगे अभी मंदर पर उन्होंने अपनी बात कह दी गांधी परिवार पर बड़ा आरोप उन्होंने लगा दिया उनसे अध्यादेश के बारे में राम मंदर को लेकर कहा गया उन्होंने का जब तक कानूनी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती अध्यादेश के बारे में नहीं सोचा जा सकता है वो सारी बड़ी बाते जो इस वक्त प्रदान मंत्री मोदी ने कही है मैं आपको बता देना चाहती हूं सिलसलेवार तरीके से पाकिस्तान के बारे में भी अपनी राय रखी उन्हों का एक लड़ाई से पाकिस्तान नहीं सुधरने वाला है ये देखिए एक एक करके मैं आपको बताती हूं कौन सी वो बाते कही है मंदर पर कानूनी प्रक्रिया के बाद ही अध्यादेश पर विचार किया जाएगा प्रधानमंस्री नरेन मोदी ने राम मंदर को लेकर अपना बड़ा वयान दिया 2019 का चुनाव जनता बनाम गठबंदन होगा मोदी तो सिर्फ मोहबत और आशिरवात की वज़े से वो नाम दे दिया जा चुका है मेरा वरना ये जनता वर्सिस गठबंदन होगा चौती बड़ी बात नोट बंदी लोगों के लिए जटका नहीं थी काले धन पर अलर्ड किया गया था और साल भर पहले ही अलर्ड किया जा चुका था पाचवी बड़ी बात प्रदानमंस्री नरेन रमोदी ने अपने इंटर्वियू में कही कि चार पार्टिय चार पीडियों तक राज करने वाले आज जमानत पर है उन्होंने बात गांधी परिवार की की और वो भी फिनेंशल इर्रेगुलारिटी इसका जिक्र प्रदानमंस्री नरेन रमोदी ने कहा यानि की पैसो के लेंदेन में अनियमितता का जिक्र उन्होंने किया रामंदिर को लेकर जब तक कानूरी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती या चल रही है तब तक अध्यादेश लाने का विचार नहीं किया जाएगा सरकार की तरफ से ये बड़ी बात उन्होंने कही उन्होंने का कानूरी प्रक्रिया इसलिए धीमी है क्योंकि वहाँ पर कॉंग्रिस के वकील है जो सुपरीम कोट की सुनवाई में रुकावट और खलल पैदा कर रहे हैं कॉंग्रिस पर ये दूसरा बड़ा आरोप हमने पार्टी के घोशना पत्रों में कह रखा है कि राम मंदर का फैसला सम्वधानिक दाइरे में ही होगा राम मंदर बीजेपी के लिए भाबनात्मक मुद्दा है इमोशनल इशू है ये प्रदान मंत्री ने कहा कि जैसे कि बीजेपी अपने घोशना पत्रों में मैनिफे यहां पर दिली के राम लिला मैदान में भी हम लोगों संद्शमागम देखा आयोध्या में जिस तरीके से आवाजे उठी प्रयाग राज में कुंभ में भी जिस तरीके अमिश शाह भी इस मसले पर बात कर चुके हैं तो जाहिर है कि संग परिवार के भीतर से जिस तरीके से दबाव बन रहा है राम मंदिर को लेकर कि उनको लगता है कि इस पष्ट बहुमत के बाद उत्तर प्रदेश में इतनी बड़ी सफलता के बाद भी अगर राम मंदिर राम लला टाक में रह जाते हैं तो उसके बाद इनका भी टेंट उखड सकता है तो निश्चित तोर पर ये उनका राजनीतिक कंसन हो चाहे आस्था हो इन दोनों में क्या है ये वो ही लोग जाने लेकिन प्रधान मंती नरेंद मोदी जब जिस कुरसी पर बैठे हुएं वहाँ पर उनको सम्विधान का पालन करना होगा ये बात में समस्ते हैं और जैसी बात अभी अभे जी भी कर रहे थे और जो बात इससे पहले हम लोग भी चर्चा कर रहे थे कि सारे चार साल या पांस सालों में उन्होंने जो भी काम किये हैं कि हैं सिर्फ एक मुद्दे पर उसको क्या वो नियुचावर कर सकते हैं हाँ राम मंदिर के मुद्दे पर निश्चित तोर पर इस इंटरव्यू से इसपष्ट हो गया है कि कॉंग्रेश को छोड़ने वाले नहीं कपिल सिंबल का यह कहना कि 2019 से पहले निरंजनी अखाड़े के संथ हमारे साथ जुड़ गए हैं आनन्गिरी माराज उनका जरा रुक करते हैं आनन्गिरी जी प्रदान मंस्री नरेंदर मोदी का यह कहना कि हम अध्यादेश नहीं लाएंगे जब तक कानूनी प्रक्रिया चल रही है क्या माने इसके इसका मतलब यह निकालाया सकता है निश्चित तोर पर देखे संग परिवार की इस बात से वो सहमत है कि मंदिर बनना चाहिए और उनके मैनिफेस्टों में भी है लेकिन वो कैसे बने चुकि वहाँ पर वो एक जमीन विवाद है वो सिर्फ आस्था का मुद्दा नहीं है तो आखी नियम कानूनों की धजियां उड़ाकर किस तरीके से अध्यादेश ले आया जाए ये राम मंदिर वाला अध्यादेश लाने की पूरी जो दबाव था उनका मांग थी इसको ठंडे बस्ते में डाने नहीं वो नहीं डानने वाले और दूसरा विकल्ब उनके सामने ये हो सकता है अबे जी अगर वो ये कहते हैं कि अध्यादेश ला रहे हैं तब भी उनकी आलोचना होती और आप वो कह रहे हैं कि कानूनी प्रक्रिया का ध्यान रखते हुए जो कुछ भी सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है हम ज़रा इंतजान करते हैं तब भी आलोचना हो रही है विपत्ष की तरफ से होती कांग्रेस की तरफ से होती और उन लोगों की तरफ सो सबढ़ का कर रास्तव कोर्थ कर धा चुनावी गोल्बंदी करों पर प्रिश वारता के लिए आने वाले थे उससे पहले बीजेपी अध्यक्स अमिश्रा की उनसे मुलाकात होती है उसके बाद भाईया जी जोसी आते हैं वहां प्रिश वारता कुने क्योंकि संग प्रमुक की लेकिन उस बीच आपको ये दर्शकों को बताना जरूरी है कि कुछ 5-6 मिनिट बाकी है और उसके बाद नए साल का ये सबसे बड़ा इंटर्वियू प्रदान मंत्री नरेन मोदी का आपके सामने होगा लेकिन जो बड़ी बाते गई हैं हमने जवानों को संदेश दिया था कि सूरज निकलने से पहले अपनी धर्टी पर वापस आना मिशन सफल हो या विफल सूरज उगने से पहले आना ये प्रदान मंत्री नरेन मोदी सर्जिकल स्ट्राइक पर अपनी बात कह रहे हैं हमले की तारीक को दो बार बदला गया जवानों की सुरक्षा को ध्यान में रख वा रखते हुए हमले की तारीक को बदला गया सर्जिकल स्ट्राइक पर हरको ये पूछ रहा था और सोच भी रहा था क्या प्रदान मंत्री नरेन मोदी इस पर अपनी बात रखें ये क्योंकि मत बुलिए प्रदान मंत्री ने हर बार स omनर की तर आपनी सरकार के लिए हमेश प्रदान मंत्री नरेन मोदी का इन सारी बातों को कहना ये बताता है कि एक बार फिर से सर्जिकल स्ट्राइक बढ़ी हुआ मैंने कहा था कि दुश्मनों को पकड़ने के चक्कर में ऑपरेशन जरूरत से ज्यादा लंबा नहीं करना सूरज उगने से पहले जमीन पर वापस आजाना धर्ती पर वापस आजाना सर्जिकल स्ट्राइक में शामिल हमारा कोई जवान शहीद नहीं हुआ ये सारी बाते प्रदान मंत्री नरेन मोदी सर्जिकल स्ट्राइक के सवाल पर कहते हैं सर्जिकल स्ट्राइक में शामिल हमारा कोई भी जवान शहीद नहीं हुआ इन खतरनाक ओपरेशन पर राद भर नजर थी मेरी लाइव जानकारी में ले रहा था ये वो बाते हैं जो अब तक प्रदान मंत्री नरेन मोदी ने कभी नहीं की इससे पहले जो इंटर्विय हुआ था और विदेश में हुआ था आप याद कीजिए तब भी सर्जिकल स्ट्राइक पर उन्होंने दो तीन सेंटेंस कहे थे लेकिन यहाँ पर पूरा डीटेल में बताया मुझे पता था कि बहुत बड़ा खत्रा है मैंने कभी भी किसी राजनते खत्रे के बारे में चिंता नहीं की मेरी सबसे बड़ी चिंता जवानों की रक्षा और सुरक्षा थी यह सर्जिकल स्ट्राइक पर प्रदानमंत्री कह रहे है मैं नहीं चाहता था कि जो जवान सर्जिकल स्ट्राइक के लिए जा रहे हैं उनको कोई नुकसान हो और इसलिए मैं बार-बार लाइब जानकारी ले रहा था हर वक्त नजर बनाय हुआ था सर्जिकल स्ट्राइक के लिए जवानों को बहुत ही ध्यान से चुना गया था उन्हें एक खास ट्रेनिंग दी गई थी जो भी हतियार थे वो मुहया कराए गए उनको यानि एक बहुत लेंदी प्रोसेज मेंटेन किया गया था जब जवान ऑपरेशन के लिए गए तो मैं पूरे समय रेस्टलस था बेचैन था मेरे लिए वो पल मुश्किल हो गया था जब घंटे भर के लिए जानकारी हमें मिलना बंद हो गई थी ये प्रदानमंत्री कह रहे हैं वो बता रहे हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक को वो लाइव जो है उसकी जानकारी अपने पास रख रहे थे सूरज उगने के घंटे भर बाद भी वो वक्त मेरे लिए मुश्किल भरा था उसके बाद ये खबर आई कि जवान अभी नहीं आए है ये सारी बाते प्रदानमंची नरेन मोदी बता रहे थे अब 2 मिनिट 50 सेकंड बागी है और उसके बाद प्रदानमंची नरेन मोदी का 95 मिनिट का ये इंटरव्यू आपके सामने होगा बगार इंटरप्शन हैश टाग मोदी और एबी पी पर अपनी राय आप दीजिए अभी जो मैं आपको पढ़के सुना रही थी आप इसी से समझ गए होंगे कि 95 मिनिट में जो भी मुद्दे हैं प्रदानमंची नरेन मोदी उन मुद्दों पर खुल कर अपनी बात रख रहे हैं बहुत लेंदी कॉन्वर्सेशन रहा है एक छोटा सा रियाक्शन प्रकाश मैं आपसे चाहती हूँ और उसके बाद आप जानते काउंडाउन शुरू हो जाएगा प्रदानमंची नरेन मोदी का इंट्रव्यू होगा बिल्कुल रुबिका ये जो आ रहा है रियाक्शन केसी त्यागी की तरफ से जेडी होगा तो उन्होंने साफ तोर पे कहा है कि जो अध्यादेश नहीं लाने का ऐलान किया है प्रदानमंची ने ये उनके विचारों की जीत है NDA के वक्त में जब वो शामिल हुए थे अटल अड़वानी के वक्त में तो उन्होंने कॉमन विल्मेंप प्रोग्राइम के तहट तीन मुद्दों को रखा था जिनमें से राम मंदिर का भी मुद्दा था और ये बराबर कह रहे थे कि राम मंदिर मुद्दा पर या तो दोनों पक्ष के आपसी सहमती से या फिर कोट के आदेश से ही बने या जो कुछ भी फैसला आए उस पर ही आदारी तो तो जाहिर है कि जो सह्योगी दल है उसे इस रूप में देख रहा है कि उनकी जीत है और दूसी तरफ जो कॉंग्रेस पार्टी है वो इस पर सीधे तौर पर तो नहीं लेकिन कहीं न कहीं इशारों में ये बात कह रही है कि इस पूरे मसले पर प्रदान मंत्री जो अब तक म नरेनर मोदी जो बात अपनी रख रहे हैं अध्यादेश पर सुप्रीम कोट की सुनवाई में रुकावट पैदा कर रहे हैं कौन ये राम मंदिर को लेकर कॉंग्रेस के वकील हमने पार्टी के मैनेफेस्टों में कह रखा है कि राम मंदिर का फैसला सम्वधान के दाइरे में ही होगा राम मंदर बीजेपी के लिए एक एमोशनल इशू है जैसा कि बीजेपी ने अपने मैनेफेस्टों में कहा है और अपसे कुछी देर में आपके सामने देश के प्रदानमंत्री नरेनर मोदी का दोजार उन्निस का फॉर्स टे फॉर्स शो होगा हैश्टाइग मोद अपनी राय आप प्रदानमंत्री के हर एक व्यक्ता के बाद हमारे साथ शेयर करने की कोशिश कीजेगा